दोस्तों आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं nainital trip के बारे में। तो अगर आप नैनीताल जाने के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए है। यहाँ पर मैं आपके साथ कंप्लीट ट्रिप प्लान डिस्कस करने वाला हूं। तो ये ट्रिप प्लान उन लोगों के लिए भी होगा जो फोर डेज के लिए जाना चाहते हैं, ये ट्रिप प्लान उन लोगों के लिए भी होगा जो थ्री डेज तक के लिए जाना चाहते हैं, और ये ट्रिप प्लान उन लोगों के लिए भी होगा जो टू डेज के लिए जाना चाहते हैं। तो बेसिकली एटलीस्ट आपको टू डेज तो देने ही है। और इस वीडियो में दोस्तों मैं सिर्फ ट्रिप प्लान कवर करने वाला हूं। इसके बाद एक और सेपरेट वीडियो आएगी जिसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगा, बजट फ्रेंडली टिप्स दूंगा और आप नैनीताल को कैसे सक्सेसफुली घूम सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं, उससे रिलेटेड टिप्स दूंगा। तो इस वीडियो के बाद उस वीडियो को जरूर वॉच करिएगा, तभी आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल पाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सपोज करिए डे वन में आप अर्ली मॉर्निंग खाट गोदाम या हल्द्वानी पहुंच चुके हैं वाया ट्रेन या जो भी आपके पास साधन होगा उससे आप पहुंच चुके हैं। तो आप मान लीजिए eight ओ क्लॉक एट थर्टी पे स्टार्ट लेते हैं। तो डे वन में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मुक्तेश्वर निकल जाइए। ठीक है, ये ट्रिप प्लान तो नैनीताल का है, लेकिन पास में एक और बहुत अच्छा प्लेस है, वो है मुक्तेश्वर। तो नैनीताल से भी बेटर मैं रेट करता हूं वन डे ट्रिप के लिए। तो आप मुक्तेश्वर चले जाइए और मुक्तेश्वर लगभग खाट गोदाम से सत्तर किलोमीटर का डिस्टेंस पे है, तो आपको लगभग ढाई घंटे लग जाएंगे। और अगर आप बीच में थोड़ा ब्रेकफास्ट लेते हुए जाएंगे तो आप तीन घंटे मान लीजिए, तो लगभग लगभग आप मान लीजिए आप ट्वेल्व ओ क्लॉक तक मुक्तेश्वर पहुंच जाएंगे। और दोस्तों मुक्तेश्वर में आप बड़े आराम से फाइव टू सिक्स आवर्स के लिए एंजॉय कर सकते हैं। मुक्तेश्वर में आपको क्या क्या करना चाहिए, अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताऊं, चौली की जाली, Mukteshwar Dham temple, Mahadev temple, Kumaon hills, mountain view point, तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं मुक्तेश्वर में करने के लिए। और दोस्तों नेचुरल ब्यूटी बहुत ही ज्यादा है, स्पेशली जब आप खाट गोदाम से मुक्तेश्वर जा रहे होंगे तो वो रोड्स भी दोस्तों अल्टीमेट है, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करते हुए जाएंगे, आप बहुत ज्यादा पिक्स लेते हुए जाएंगे, यकीन मानिए। तो मुक्तेश्वर में दोस्तों यहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप आराम से पहुंचिए, आराम से वहां पर घूमिए और हो सके तो आप रात को वहां पर ही स्टे कर लीजिए। अब यहां पर दोस्तों जो खाट गोदाम से आप मुक्तेश्वर जाएंगे तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं। आप वाया बस जा सकते हैं, ठीक है, अगर आप बजट फ्रेंडली ट्रैवल चाहते हैं तो, या आप वाया टैक्सी जा सकते हैं, या आप वाया स्कूटी जा सकते हैं, जो ऑलवेज मैं प्रीफर करता हूं। इस पे व्लॉग्स भी अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। तो वाया स्कूटी अगर आप एडवेंचरस ट्रिप चाहते हैं तो रोड्स बहुत अच्छी है, आप वाया स्कूटी भी आराम से जा सकते हैं। लेकिन अगर आप तीन चार लोगों के ग्रुप में हैं तो आप टैक्सी कर लीजिए, ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। तो जैसा मैंने बोला कि मुक्तेश्वर जाने के लिए बहुत सारी पॉसिबिलिटीज हैं, तो यहां पर जो मैं आपको रेकमेंड करने के लिए जा रहा हूं वो ये है कि मुक्तेश्वर में सारी चीजें विजिट कर लेने के बाद आप अगर अपने साधन से आए हैं, जैसे कि अगर आप स्कूटी से आए हैं या वाया बस जाने वाले हैं, तो बेटर रहेगा कि उस दिन आप मुक्तेश्वर में ही स्टे कर लीजिए। और अगर आप टैक्सी करके आए हैं, कोई और ड्राइव करने वाला है आपके लिए, तो आप मुक्तेश्वर से रात को ही नैनीताल जा सकते हैं। अदरवाइज आप मुक्तेश्वर में ही नाइट स्टे करिए, वहीं होटल ले लीजिए, मुक्तेश्वर की ब्यूटी को एंजॉय करिए और नेक्स्ट डे डे टू में आप निकल जाइए नैनीताल के लिए। तो मुक्तेश्वर से जो नैनीताल है वो ऑलमोस्ट पचास किलोमीटर के डिस्टेंस पर है, तो लगभग आप मान सकते हैं टू आवर्स आपको लग जाएंगे। तो मैं ऐसा मान के चल रहा हूं कि आप अगर सुबह नौ बजे भी निकलते हैं तो लगभग लगभग आप ग्यारह बजे तक अर्ली मॉर्निंग नैनीताल पहुंच जाएंगे। और इसके बाद होटल जो दोस्तों आपको लेना है नैनीताल में, वो मॉल रोड के आसपास ही लेना है।
तो इसके लिए मैं आपको सेपरेट टिप्स भी दूंगा टिप्स वाली वीडियो में। तो जैसे आप अपने होटल में चेक इन करेंगे, let suppose आप one hour one and half hour तक फ्रेशन अप हो जाएंगे और आप ट्वेल्व थर्टी तक अगर आप होटल से बाहर आ जाते हैं, मॉल रोड अगर आप पहुंच जाते हैं। यहां पर दोस्तों एक और पॉइंट है, आपको होटल में कुछ खाना पीना नहीं है, क्योंकि मॉल रोड में दोस्तों स्ट्रीट फूड के इतने बढ़िया बढ़िया ऑप्शन हैं कि आपको बहुत ज्यादा दुख होगा अगर आप होटल में खा पी कर आ गए या होटल में आप लंच लेकर आ गए। तो आप आराम से आइए मॉल रोड और मॉल रोड में ही फूड भी इंजॉय करिए। तो यहां पर सपोज करिए अगर आप ट्वेल्व थर्टी तक मॉल रोड पहुंच गए, तो इसके बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको चले जाना है बोटिंग के लिए नैनीताल लेक में। दोस्तों सबसे बढ़िया चीज है नैनीताल में, वो है नैनीताल लेक में बोटिंग। मॉल रोड में ही अवेलेबल है नैनीताल लेक। तो एक्चुअली ये वन किलोमीटर से टू किलोमीटर तक का पूरा एक एरिया है नैनीताल में, जहां पर बहुत अच्छे अच्छे प्लेसेस है जहां आप विजिट कर सकते हैं। तो दोस्तों जब आप नैनीताल लेक पहुंचेंगे तो नैनीताल लेक में जो बोटिंग के चार्जेस हैं वो है आपके one sixty rupees for half round and two hundred ten rupees for full round. Basically twenty minutes forty minutes के लिए राउंड होते हैं ये। और यहां पर पैडल बोट के चार्जेस भी ऑलमोस्ट टू हंड्रेड के आसपास ही हैं। यहां पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पैडल बोट मत लीजिए। ऐसा लगता है कि आप ज्यादा एंजॉय करेंगे, लेकिन दोस्तों वहां ब्यूटी इतनी ज्यादा अच्छी है ना कि आप अगर खुद से रिलैक्स होकर एंजॉय करेंगे तो आपको ज्यादा मजा आएगा। अगर आप पैडल मारते रहेंगे ना तो आप बहुत ज्यादा एंजॉय नहीं कर पाएंगे। तो इंपॉर्टेंट यही रहेगा कि आप ऐसी बोट लीजिए जहां आपके लिए कोई और बोटिंग कर रहा हो। तो अब आपको यहां पर बोटिंग करनी है। बोटिंग में सपोज करिए आपको वन आवर तक आपने पूरी तरीके से एंजॉय किया और बीच बीच में आपको स्ट्रीट फूड भी एंजॉय करते चलना है ना, जो भी एक्टिविटीज मैं आपको बता रहा हूं, बहुत सारे स्ट्रीट फूड के ऑप्शन है। तो वन आवर तक सपोज करिए आपने एंजॉय किया, तो लेट सपोज आप वन फोर्टी फाइव, वन फिफ्टी तक मैं मैक्सिमम लेके चल रहा हूं, आप फ्री हो गए। उसके बाद दोस्तों आप चले जाइए जू, नैनीताल जू के लिए। दोस्तों नैनीताल जू भी बहुत ज्यादा फेमस है, तो नैनीताल जू भी आसपास ही है, वन किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। तो आप ये मत सोचिए कि सीक्वेंस आपको कोई फॉलो करना है, मैं आपको ऐसे ऐसे प्लेसेस बता रहा हूं जो आपको इस टाइम पे घूमने में सबसे ज्यादा मजा आएगा। तो मैं टाइम के अकॉर्डिंग बता रहा हूं। जैसे कि जो नैनीताल लेक है उसमें आप सबसे ज्यादा एंजॉय करेंगे सनलाइट में, आप बहुत अच्छी अच्छी पिक्स ले पाएंगे। उसके बाद आप जू चले जाइए, क्योंकि जू की जो टाइमिंग है वो मैक्सिमम फोर थर्टी तक ही है। तो दोस्तों अगर मैं आपको जू में चार्जेस बताऊं तो फिफ्टी रुपीज है एडल्ट्स के लिए, ट्वेंटी रुपीज है चिल्ड्रन के लिए, ट्वेंटी फाइव रुपीज है कैमरा के लिए और टू हंड्रेड रुपीज है वीडियो कैमरा के लिए। तो ये कुछ चार्जेस हैं। तो दोस्तों जू में लेट सपोज आप टू आवर्स तक एंजॉय करते हैं, फोर फोर थर्टी तक भी आप एंजॉय कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है टाइम की यहां पर। तो जू को फोर थर्टी तक एंजॉय कर लेने के बाद अब आप वापस आ जाइए मॉल रोड की तरफ, मतलब मेन अट्रैक्शंस की तरफ वापस आ जाइए और सबसे पहले आप चले जाइए नैना देवी टेम्पल, ठीक है, जो कि वैसे ही जहां बोटिंग करते हैं उसके बिल्कुल पास में ही है, लेकिन जू जैसा मैंने बताया टाइम की प्रॉब्लम थी, इसलिए पहले आपको जू घूम के आ जाना है। फिर आप नैना देवी टेम्पल चले जाइए और नैना देवी टेम्पल शाम को दोस्तों आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे। वहां से आपको लेक के जो व्यू हैं टेम्पल के अंदर से वो बहुत अल्टीमेट मिलेंगे शाम के टाइम पे। इसके अलावा दोस्तों जो शाम के टाइम में मॉल रोड है ना, वहां पर भी आप बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं। तो आप नैना देवी टेम्पल विजिट करिए, half an hour one hour तक एंजॉय करिए। वहां पर गुरुद्वारा भी है, गुरुद्वारा भी विजिट करिए। एंड इसके बाद दोस्तों आप नॉर्मल शॉपिंग करिए, मॉल रोड में एंजॉय करिए, डिनर करिए, सब कुछ करिए, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स करिए आप उस दिन। नाउ दोस्तों जो नेक्स्ट डे होगा, डे थ्री होगा, उसमें आपको क्या क्या करना है। तो दोस्तों क्या करना है डे थ्री में, अगर आप जाना चाहें तो आपको ना फाइव पॉइंट टूर के लिए जाना है, तो फाइव पॉइंट टूर में बेसिकली क्या क्या कवर होता है, तो यहां पर दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस अगर मैं आपको बताऊं तो आपका स्नो व्यू पॉइंट कवर होता है, इसके अलावा हिमालयन दर्शन कवर होता है आपका, इसके अलावा दोस्तों इको केव गार्डन कवर होता है, लवर्स पॉइंट कवर होता है, टिफिन टॉप कवर होता है। तो ऐसे और भी प्लेसेस हैं, एक दो प्लेसेस और भी कवर कराते हैं। तो कौन कवर कराता है ऐसे? तो बेसिकली दोस्तों आप एक टैक्सी हायर कर सकते हैं, ठीक है, एक टूर ले सकते हैं, five point seven point tour जो है वो आप ले सकते हैं। और यहां पर जो आप टूर लेंगे आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं टू थाउजेंड से twenty five hundred rupees taxi के लिए, ठीक है। या इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, अगर आप स्कूटी लेकर गए हैं तो सारे पॉइंट तो नहीं, लेकिन इसमें से मैक्सिमम पॉइंट आप वाया स्कूटी भी कवर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसमें से कुछ पॉइंट्स आप ट्रैकिंग करते हुए भी जा सकते हैं। तो सबसे बेटर ऑप्शन वैसे I think cab ही होगा, लेकिन अगर आप स्कूटी से जाना चाहें तो वो भी आप जरूर जा सकते हैं, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे। तो यहां पर इन पॉइंट्स के बारे में अगर मैं आपको ब्रीफ में इंफॉर्मेशन दूं तो दोस्तों जो फर्स्ट पॉइंट है हिमालयन दर्शन पॉइंट, बेसिकली ये लगभग एट किलोमीटर दूर है मेन बस स्टैंड से। और टाइमिंग की अगर हम बात करें तो सुबह सिक्स से फाइव पी एम तक आप एक्सपेक्ट करते हैं टाइमिंग। और दोस्तों यहां पर आपको हिमालयन रेंजेस देखने को मिलती है, आप टेलीस्कोप के थ्रू देख सकते हैं, इसके एक्स्ट्रा चार्जेस होंगे ऑब्वियसली। और इसके अलावा दोस्तों अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की बात करूं तो नेक्स्ट पॉइंट होता है आपका snow view point. Snow view point में भी आपको हिमालयन रेंजेस देखने को मिलती है, लेकिन इसके अलावा यहां पर बहुत सारी एक्टिविटीज हैं, तो आपका टाइम जो है यहां पर बहुत अच्छा यूटिलाइज हो जाता है। दोस्तों स्नो व्यू पॉइंट के बारे में एक और मैं आपको इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा। स्नो व्यू पॉइंट अगर आप चाहें तो आप केबल कार के थ्रू भी जा सकते हैं, थ्री हंड्रेड रुपीज चार्जेस होते हैं, आपको टैक्सी से जाने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। मींस अगर आप five point seven point tour करना नहीं चाहते हैं, आप सेपरेटली दो से तीन पॉइंट कवर करना चाहते हैं, तो आप केबल कार के थ्रू जाइए, रोपवे के थ्रू जाइए, तो थ्री हंड्रेड रुपीज चार्जेस लगेंगे और आप बड़े आराम से एंजॉय कर पाएंगे, ये आपके ऊपर है। नाउ दोस्तों जो नेक्स्ट है इको केव गार्डन, बेसिकली इसकी टाइमिंग जो है नाइन थर्टी से फाइव थर्टी है। Basically it is a natural park, ठीक है, और ये जो है मेन बस स्टैंड से थ्री किलोमीटर के डिस्टेंस पर है, तो आप इसे भी जरूर एंजॉय कर सकते हैं। नाउ दोस्तों अगर नेक्स्ट बात करूं लवर्स पॉइंट, दोस्तों बेसिकली ये इको केव गार्डन से वन पॉइंट फाइव किलोमीटर के डिस्टेंस पर है और इसकी टाइमिंग भी लगभग पांच बजे तक है शाम को, तो आप इसे भी बहुत अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन इसमें कुछ खास नहीं है, अगर आप इसे स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। नाउ दोस्तों जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है टिफिन टॉप। बेसिकली दोस्तों ये हाईएस्ट पीक है नैनीताल में, और दोस्तों यहां पर आप पहले तो हॉर्स स्टैंड तक जाएंगे और हॉर्स स्टैंड पे जाने के बाद आप वाया हॉर्स जा सकते हैं। और दोस्तों अगर मैं चार्जेस की बात करूं तो पाँच सौ से सात सौ तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, बार्गेनिंग पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो यहां पे दोस्तों आप जरूर जाइए, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे। और इसके अलावा और भी कुछ पॉइंट्स हैं, मैंने मेन मेन पॉइंट्स आपको बता दिए हैं। अगर आप कैब के थ्रू जाने वाले हैं तो सारे पॉइंट्स आपके ऑलमोस्ट कवर हो ही जाते हैं। सारे पॉइंट्स कवर कर लेने के बाद आप लगभग लगभग फाइव थर्टी या सिक्स ओ क्लॉक तक शाम में वापस आ जाएंगे मेन सेंटर पे, नैनीताल पे, मॉल रोड पे। तो दोस्तों उसके बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप मॉल रोड में ही कुछ टाइम स्पेंड करिए, वहां पर आपको फूड वगैरह के बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। बेसिकली आप रिलैक्स करिए, आप ज्यादा घूमिए मत क्योंकि काफी थक चुके होंगे, लेकिन रिलैक्स करिए क्योंकि मॉल रोड में दोस्तों इतने सारे ऑप्शंस हैं ना, इतने सारे आपको व्यूज देखने को मिलते हैं कि आप मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से बहुत आराम से रिलैक्स कर सकते हैं, और मन करे तो कुछ शॉपिंग भी कर लीजिए। तो इस तरीके से आपका जो डे थ्री है वो यहां पर कंप्लीट हो जाएगा।
और इसके बाद दोस्तों अगर नेक्स्ट डे डे फोर की बात करें तो आपको क्या करना है, अर्ली मॉर्निंग एट थर्टी तक आपको निकल जाना है। और दोस्तों डे फोर के लिए आपके पास स्कूटी या कैब होनी ही चाहिए, मींस आपके पास अपना साधन होना चाहिए, अदरवाइज आप इस डे को फिर एक्सक्लूड कर दीजिए। तो यहां पर दोस्तों अगर डे फोर की बात करें तो आपको क्या करना है, आपको अपना लगेज लेकर, ठीक है, अगर स्कूटी होगी तो ऑब्वियसली बात है आप लगेज बहुत लाइट लेकर चल रहे होंगे, जैसा मैं हमेशा करता हूं, आप मेरे व्लॉग्स में देख सकते हैं। आपको क्या करना है, आपको जाना तो खाट गोदाम ही है जहां से आपकी ट्रेन होगी। आपको करना यह है कि आपकी ट्रेन जो हो शाम को सात बजे के बाद हो। मैं इसलिए बोल रहा हूं दोस्तों क्योंकि आपको नैनीताल से निकलना जरूर है, लेकिन रास्ते में दो से तीन बहुत ही परफेक्ट प्लेसेस मैं बोलूंगा कवर करते हुए जाना है, सतताल और भीमताल, स्पेशली ये दो प्लेसेस तो आपको कवर करने ही हैं। तो दोस्तों जब आप इन प्लेसेस को कवर करते हुए नैनीताल से खाट गोदाम या हल्द्वानी तक पहुंचेंगे तो ऑब्वियसली बात है कि जो रूट है वो थोड़ा लॉन्ग हो जाएगा। मींस अगर जनरली आपको वन एंड हाफ आवर लगते हैं तो अब आपको थ्री आवर्स लगेंगे, और आप बीच में घूमेंगे भी फोर टू फाइव आवर्स के लिए, तो आप सेवन टू एट आवर्स तो लेकर ही चलिए एटलीस्ट, उससे ज्यादा भी ले सकते हैं क्योंकि प्लेसेस बहुत अच्छे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं दोनों प्लेसेस के बारे में आपको बताता हूँ जो आपको रास्ते में कवर करते हुए चलना है। थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी आपको अंदर जाना पड़ सकता है, तो एक्स्ट्रा डिस्टेंस होगा जैसा मैंने आपको बताया। तो भीमताल की अगर मैं पहले यहां पर बात करूं तो दोस्तों जो भीमताल में लेक है ना, वो नैनीताल लेक के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा क्लीन है और लेस क्राउडेड है। तो अगर एक्चुअल में बात करूं मैं, तो अगर आप भीमताल आने वाले हैं और अगर आप बजट फ्रेंडली ट्रेवल चाहते हैं तो आप नैनीताल लेक में बोटिंग ना भी करें तो चल जाएगा। भीमताल लेक में बोटिंग करिए, बहुत ज्यादा क्लीन वाटर है, आप बहुत ज्यादा एंजॉय करेंगे, ब्यूटी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी, नेचुरल ब्यूटी। तो इस पॉइंट को आप जरूर ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों भीमताल में लेक में एक आइसलैंड है जो आप पहुंच सकते हैं वाया बोट। इसके अलावा दोस्तों भीमताल में भीमेश्वरा महादेव टेम्पल है जिसके पास में एक गर्ग पर्वत है जो कि रिवर गार्गी का ओरिजिन है, तो इसे भी आप जरूर विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक करकोटक हिल है जो कि नाग टेम्पल के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। बेसिकली ये टू पॉइंट फाइव किलोमीटर के डिस्टेंस पे है भीमताल से, इसे भी आप जरूर विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर टाइम परमिट करे तो आप हिडम्बा पर्वत तक भी जा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं भीमताल लेक में बोटिंग की बात करूं तो हंड्रेड टू हंड्रेड फिफ्टी आप इस अमाउंट तक सोच सकते हैं वहां पर भी, ठीक है। तो रीजनेबल चार्जेस ही हैं बोटिंग के, नैनीताल में भी रीजनेबल थे और भीमताल में भी रीजनेबल ही हैं। हाँ दोस्तों अगर मैं सतताल की बात करूं तो बेसिकली जो सतताल है it is a cluster of seven interconnected fresh water lake in Nainital district, तो बहुत ज्यादा आप इंजॉय कर सकते हैं यहां पर भी। लेकिन अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप भीमताल ही चूज करिए, सतताल को आप अवॉइड कर दीजिए, भीमताल ज्यादा बेटर। इसके अलावा दोस्तों अगर मैं सतताल में अट्रैक्शंस की बात करूं तो यहां पर आप बोटिंग एंजॉय कर सकते हैं, बर्ड वॉचिंग एंजॉय कर सकते हैं। जो सतताल के अराउंड जो हिल्स है ना वो ट्रैकिंग के लिए बहुत परफेक्ट माने जाते हैं, तो यहां पर आप ट्रैकिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप रॉक क्लाइंबिंग के भी मजे ले सकते हैं, तो काफी कुछ है सतताल में भी करने के लिए। तो दोस्तों यहां पर आपका जो डे फोर है फिर वो ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को आ जाएगा। सपोज करिए आप five o'clock six o'clock तक एंजॉय करते करते सेवन ओ क्लॉक तक रेलवे स्टेशन पहुंच जाएंगे, तो उसके बाद जब की भी आपकी ट्रेन होगी उसके अकॉर्डिंग आप टाइम एडजस्ट कर सकते हैं। ये आपका फोर डेज का ट्रिप प्लान है, इसमें आप चाहें तो वन डे और ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप चाहें तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क भी जा सकते हैं, आपने सुना ही होगा, काफी फेमस नेशनल पार्क है। ये जस्ट सिक्सटी सिक्स किलोमीटर की डिस्टेंस पर है नैनीताल से। और यहाँ पर ये जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है इसमें सफारी की अगर मैं आपको टाइमिंग्स बता दूं, कंप्लीट इंफॉर्मेशन मैं शेयर नहीं कर रहा हूं लेकिन ब्रीफ में जस्ट मैं आपको बता रहा हूं।
तो सिक्स थर्टी से नाइन थर्टी होती है एक टाइमिंग, और एक टाइमिंग आपकी होती है फोर टू सिक्स, ठीक है, ये आपकी समर में होती है। और विंटर में आपकी होती है सेवन थर्टी से टेन थर्टी और थ्री टू फाइव। तो आप अपने अकॉर्डिंग इवनिंग की या मॉर्निंग की टाइमिंग चूज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपका कंप्लीट ट्रिप प्लान है। अब अगर मैं ऐसे लोगों की बात करूं जो सिर्फ टू डेज या थ्री डेज के लिए जाना चाहते हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग ना डेज को एलिमिनेट कर सकते हैं। जैसे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आप ना जाइए, ठीक है, आप चाहें तो मुक्तेश्वर को स्किप कर दीजिए, आप चाहें तो सतताल भीमताल वाला जो रूट है उसे स्किप कर दीजिए। तो जो टू डेज नैनीताल में है सिर्फ वही आप स्पेंड कर लीजिए, या इसके अलावा आप चाहें तो वन डे नैनीताल में कर लीजिए, जो मैंने आपको डे टू बताया था जिसमें मॉल रोड, शॉपिंग, ठीक है, इसके अलावा nainital lake, ये सारी चीजें बताई थी, और एक दिन आप मुक्तेश्वर कर लीजिए। तो अपने हिसाब से आप परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। लेकिन अगर मैं बेस्ट रूट की बात करूं मेरे अकॉर्डिंग, तो आप मुक्तेश्वर और नैनीताल वन डे, ये रूट आप फॉलो कर सकते हैं, आपको काफी अच्छा लगेगा। लेकिन इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई क्वेश्चंस हो तो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, मैं सभी के आंसर जरूर दूंगा। और जैसा मैंने बोला, टिप्स वाली वीडियो जो है वो सेपरेट होगी, उसे भी आप जरूर वॉच करिएगा। तो I hope ये ट्रिप प्लान आपको पसंद आया होगा। अगर ये ट्रिप प्लान आपको पसंद आया तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you और अपना बहुत बहुत ध्यान रखें।